पैसे की तंगी को ऐसे करें दूर, करें ये आसान उपाएं अगर ये भाव किसी पाप ग्रह से पीडित हो या कोई अशुग रह इस भाव में बैठता हो तो धन की समस्या बनी रहती है। धन की प्राप्ती के लिए व्यक्ति को शिव जी की अराधना करनी चाहिए जिस सिध्धन आग्मन के स्त्रोत बनने लगेंगे। इसके अलावा इंसान को सुभेस नान आदी से शुद्व होकर कनकधार अस्त्रोत वर्श्री सुक्त का भी पाठ करना चाहिए। इस तरह अन्यमित पाठ करने से कुछ महीनों में बड़े धन प्राप्ती के योग बनने लगेंगे और धनवान बनने का सपना भी पूरा होता दिखाई देगा। ज्योतेश के अनुसार चंद्रमा की अराधना से भी धन का संकट नहीं आता है और धन संबंधी परिशानियां दूर होती हैं।